हेलो एवरीवन, आज है 20 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं HDFC Life insurance के बारे में। देखिए, कोविड के बाद ना इंश्योरेंस सेक्टर जो है वो काफ़ी गर्म रहा ज़रूर, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद अगर देखो तो भैया गिरावट भी हमें वैसे ही देखने को मिली। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि HDFC Life पाँच सौ नब्बे रुपये का शेयर है तो खरीदारी के मौके बन भी रहे हैं कि नहीं, और क्वार्टर थ्री के इनके नतीजे भी सामने आ चुके हैं तो उसके बारे में भी हम बातचीत करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, जब आज खुला शेयर छः सौ रुपये से ऊपर ही था और पूरे दिन रहा छः सौ रुपये के आसपास, ठीक है, लेकिन जैसे ही नतीजे आए ये एकदम से टूट गया, ढाई परसेंट की गिरावट दिखाई और चला गया भैया पाँच सौ नब्बे रुपये पर। गिरावट तो है भैया, काफ़ी बड़ी गिरावट कह सकते हो आप यहाँ पर। और इवन पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में HDFC Life का जो शेयर है उसमें तकरीबन डेढ़ दो परसेंट का ग्रोथ भी आया है। दो पाँच सौ पैंसठ से एक बड़ी रफ्तार पकड़ी, छह सौ की रेंज में रहा और अभी टूटकर वहां से नीचे आ चुका है, छह सौ रुपये से नीचे आ चुका है। एक साल की अगर हम बात करते हैं तो पिछले एक साल में HDFC Life में तकरीबन नौ परसेंट की गिरावट है। लेकिन चार्ट काफी इंटरेस्टिंग है। अब देखो, एक बड़ी तेजी के बाद ये टूटता जरूर है, फिर तेजी पकड़ता है, छह सौ रुपये से ऊपर जाता है, फिर गिरकर वापस पाँच सौ बीस, पाँच सौ पच्चीस पे आता है, फिर तेजी पकड़ता है, फिर गिरता है, फिर तेजी पकड़ता है, फिर गिरता है, फिर तेजी पकड़ता है। तो इस बार जो गिरावट है तो शायद कुछ दिनों की रहेगी ये गिरावट, ठीक है। और जहां तक बात करें इनके रिजल्ट्स के बारे में तो देखने में लगता है कि क्वार्टर थ्री में प्रॉफिट में पंद्रह परसेंट का जंप आया है और जो नया बिजनेस है वो भी ट्वेंटी नाइन परसेंट का जंप वहां पर भी देखने को मिला है। लेकिन ये हम कंपेयर कर रहे हैं पिछले साल से, पिछले साल के दिसंबर क्वार्टर से, उसके कंपैरिजन में पंद्रह परसेंट का ग्रोथ जरूर है, जो कि देखने में अच्छा लगता है कि तीन सौ पंद्रह करोड़ का मुनाफा कमाया, जो कि अच्छा है और पिछले साल के मुकाबले तो बेटर ही है। लेकिन यहां पर यह समझना होगा कि पिछले क्वार्टर में कितना था। इससे पहले का जो क्वार्टर था सितंबर क्वार्टर, तब इनका जो प्रॉफिट था तीन सौ तीस करोड़ का था, तो उसके मुकाबले कम है। इससे पहले के जून क्वार्टर में भी तीन सौ तीस करोड़ का ही प्रॉफिट था, तो उसके मुकाबले भी थोड़ा सा कम जरूर है। तो यही वजह है कि आज आपको जैसे ही नतीजे आए थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली, और जब भी रिजल्ट्स आते हैं और रिजल्ट्स एवरेज किस्म के होते हैं तो एक गिरावट हमें ज़रूर देखने को मिलती है, एक प्रॉफिट बुकिंग कह लो कि वो देखने को ज़रूर मिलती है। लार्ज कैप शेयर है, एक लाख तीस हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स देखें तो बहुत कम है, फोर्टी टू लाख के आसपास का वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। और कंपनी के अगर हम बात करें जाए शेयर होल्डिंग के बारे में तो प्रमोटर के पास अच्छी खासी होल्डिंग है, लेकिन हम आगे उसके बारे में डिस्कस जरूर करेंगे। यहाँ पर प्रमोटर कौन है? HDFC limited, ये सबसे बड़े प्रमोटर है। यहाँ पर HDFC Life की अगर हम बात करें तो इंश्योरेंस सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है, कई सारे और कंपनी भी इस सेक्टर में है। तो अभी ये जो सेक्टर है, ये जो स्पेस है वो काफ़ी भीड़ भाड़ वाला बन चुका है, ठीक है। यहाँ पर एसबीआई भी है, यहाँ पर आईसीआईसीआई भी है, यहाँ पर मैक्स भी है और भी कई सारी है, और भी कई सारे हैं, इंश्योरेंस टाटा भी है यहाँ पर, ठीक है। तो अब ये जो सेक्टर है ना, ये जो सेक्टर वो अब बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ से भर चुका है। यहाँ पर अगर आप आज इंश्योरेंस लेने जाओगे तो आपको कई सारे मिलेंगे, ठीक है। और इसमें एक बड़ा प्लेयर भी है जिसको हमें भूलना नहीं चाहिए, और सरकारी कंपनी है एलआईसी, ये सबसे बड़ा प्लेयर है वहाँ पर। बाद में ये सारे कंपनी आती है, लेकिन एक चीज़ ये भी है कि एलआईसी का मार्केट शेयर समय के साथ कम हो रहा है और इन सब का मार्केट शेयर बढ़ भी रहा है। HDFC मुझे पसंद आती है कंपनी, बस शर्त सिर्फ इतनी है कि कंपनी जो है वो सही प्राइस में मिले, ठीक है। मैं इसको महंगा कतई नहीं खरीदूंगा, जब भी महंगा मिल रहा होगा, छः सौ रुपये का मिल रहा होगा, उससे ऊपर मिल रहा होगा, भैया मत खरीदो इसको, ठीक है। लेकिन अगर आपको ये 500 में मिल रहा है, 520 रुपये के आसपास मिल रहा है, तो खरीदारी के मौके बनते हैं वहाँ पर, क्योंकि देखो तेज़ी दिखाएगा ये लॉन्ग टर्म में, इसमें कोई शक की बात नहीं है, तेज़ी यहाँ पर आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। बस ये है कि आपको सही लेवल पे इसको पकड़ना है। और जहाँ तक बात करें अगर हम इंश्योरेंस सेक्टर की, तो मैं इंश्योरेंस सेक्टर मुझे पसंद आता है और मुझे लगता है कि उसमें पोटेंशियल है, ठीक है, क्योंकि कोविड के बाद ना भैया हर कोई समझ चुका है कि इंश्योरेंस कितना ज़रूरी है और हर कोई अब इंश्योरेंस ऑप्ट कर रहा है, इवन अपने इंश्योरेंस को बढ़ा भी रहा है, खास करके जो सैलराइज पर्सन है वो। अगर देखा जाए तो खरीदारी की रिकमेंडेशन थी कई सारे ब्रोकरेज हाउसेज की, सात सौ रुपये तक के टारगेट्स भी देखने को मिल रहे थे उनके। और यहाँ पर अगर हम देखें कंपनी को लेकर तो भैया इनसाइडर ट्रांजैक्शन समरी में जो लास्ट कुछ ट्रांजैक्शन हुए हैं वो सिर्फ बिकवाली के ही हुए हैं, और तब शेयर पाँच सौ पचासी रुपये छः सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। और जहाँ तक बात करें इनके डिविडेंड की, तो हालांकि डिविडेंड कुछ खास अच्छा पे नहीं कर रहा है, इवन खास क्या खराब ही पे कर रहा है। एक रुपये सत्तर पैसे का इसने डिविडेंड पिछले साल पे किया था, उससे पहले 2021 में दो रुपये दो पैसे का डिविडेंड था, तो काफ़ी कम डिविडेंड है ये, कुछ खास अच्छा डिविडेंड पे नहीं कर रहा है ये, गंदा डिविडेंड कह लो आप यहाँ पर। लेकिन फिर भी इनके रेवेन्यू बढ़ रहे हैं। अब देखो इनके रेवेन्यू जो पहले कोविड से पहले इनके रेवेन्यू बत्तीस हज़ार करोड़ तीस हज़ार करोड़ थे, कोविड के बाद सीधे सत्तर हज़ार करोड़ तक चले गए। तो रेवेन्यू बढ़ रहे हैं इनके, और ये अच्छा साइन है, और इसी रफ्तार से बढ़ेंगे भी इनके रेवेन्यू। और जहाँ जहाँ तक बात करें इनके प्रॉफिट्स की, तो वो भी आपको बढ़ते हुए नजर आए थे, हालांकि ऑलमोस्ट स्टेटिक है पिछले पाँच सालों में, और यही वजह है कि शेयर प्राइस में भी कोई इतना बड़ा इंपैक्ट देखने को मिला नहीं है हमें, लेकिन धीरे धीरे वो भी बढ़ेगा यहाँ पर। हालांकि इनका प्रॉफिट और रेवेन्यू दोनों ही धीरे धीरे बढ़ेंगे, एकदम से नहीं बढ़ने वाले हैं। 2023 में भी इनका जो प्रॉफिट होगा वो एटलीस्ट इससे ज़्यादा तो नहीं होगा, ऑलमोस्ट इतना ही होगा। और यही वजह है कि थोड़े से करेक्शन का आपको इंतज़ार करना चाहिए, थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पर बनना भी चाहिए। HDFC Life देखा जाए तो परफॉर्मेंस कुछ खास अच्छा नहीं रहा है। जैसे कि अगर आप एक साल का परफॉर्मेंस देख लो तो भैया कुछ खास अच्छा नहीं है ये, ठीक है, ऊपर नीचे कई बार हुआ है, ठीक है, लेकिन परफॉर्मेंस ओवरऑल देखा जाए तो उतना अच्छा नहीं है। वैल्यूएशन की बात करें तो काफ़ी महंगा ही है।
98 का पी रेशियो है और यही वजह कि मैं कह रहा हूँ कि 500 के लेवल का वेट करना चाहिए। सेक्टर पी बाईस का है यहाँ पर। कंपनी बहुत अच्छी है, देखो HDFC नाम ही काफ़ी है भाई साहब, ठीक है, खरीदारी के लिए। लेकिन ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि भैया महंगा बिक रहा है तो जो तो भी हम जाके खरीद ले वहाँ पर। जब सस्ता मिल रहा हो तो पकड़ो, लेकिन तब लोग डर जाते हैं कि यार थोड़ा और गिरेगा, थोड़ा और गिरेगा। तो यह एक चीज़ याद रखिए कि अच्छी कंपनियों के शेयर हमेशा जब सस्ते लग रहे हो तो धीरे धीरे ऐड करते चले जाओ लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन जब वो महंगे बिक रहे हो तब वहां से थोड़ा सा दूर रहो। 97% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। मेरी खुद की बाइंग की रिकमेंडेशन है, लेकिन 600 रुपये पर नहीं। यहाँ पर होल्डिंग के बारे में अगर हम देखें, शेयर होल्डिंग की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो शेयर होल्डिंग में प्रमोटर के पास 50.32% की होल्डिंग है और म्यूचुअल फंड के पास 4.05% है, 2.17% है अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, 30.15% है एफआईएल्स के पास, 13.31% है रिटेल और अदर पार्टीज के पास, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर के पास 5.70% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। ओवरऑल प्रमोटर के साथ साथ बड़े बड़े फंड हाउसेस ने बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीदी है और खास करके एफआईएल्स तो बहुत बड़ी क्वांटिटी में बैठे हैं फॉरेन वाले यहाँ पर। और ये लेटेस्ट डेटा है दिसंबर क्वार्टर का। तो देखो HDFC Life, मैं मानता हूं कि इंश्योरेंस सेक्टर अच्छा है, बेहतर है, सही है, सब कुछ अच्छा है यहाँ पर, ठीक है, लेकिन महंगाई कीमत पर तो नहीं खरीदूंगा, 600 पे तो नहीं खरीदूंगा, ना ही 550 रुपए के ऊपर खरीदूंगा मैं इसको। मैं इंतजार करूंगा कि अगर ये 500 रुपये, 520 रुपए के आसपास मिलता है तो वहां पर खरीदारी के मौके बनते हैं, वहां पर ऐड करना चाहिए, ना कि तब ये जब महंगे बिक रहे हों। तो ये मेरा आउटलुक है, बाकी आप समझिए आपको क्या करना है। एक दो और कंपनी भी है HDFC ग्रुप की, HDFC bank एक हज़ार छः सौ साठ रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है और ये एकदम से फट चुका है, ठीक है, बड़ी रफ्तार पकड़ी है इसने भी पिछले कुछ दिनों में। उसी तरीके से HDFC लिमिटेड ने भी पिछले कुछ दिनों में बड़ी रफ्तार पकड़ी है दोनों ही कंपनियों में। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इनके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो कमेंट में इनका नाम जरूर लिखेगा, जिसकी सबसे ज़्यादा कमेंट होगी अगला वीडियो उसी के ऊपर होगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करें। और HDFC Life के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.